सभी श्रोताओं को अनुराधा पाल का नमस्कार। इस समय आप सुन रहे हैं आकाशवाणी भोपाल से नमस्कार भोपाल।
सबसे पहले तो अनुराधा जी, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
कैसा लग रहा है हमसे बात करते हुए, आकाशवाणी के श्रोताओं से बात करते हुए?
जी, आकाशवाणी तो हमारा घर जैसा है और बचपन से मैं आकाशवाणी और दूरदर्शन पे बजाती आई हूँ। जब से मैं साढ़े दस साल की उम्र की थी तब से मैंने पहला प्रोग्राम दूरदर्शन पे, मुंबई के दूरदर्शन पे किया था।
हाँ हाँ हाँ। वाह।
और ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन की मैं टॉप ग्रेड आर्टिस्ट हूँ।
हम्म।
तो एक बहुत घर सा हमारा संबंध है, पुराना संबंध है, तो हमेशा अच्छा लगता है आप लोगों से बात करना और बहुत सारे हमारे श्रोतागण से जन से जुड़ना, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। आप ये भी मानती होंगी कि आकाशवाणी ही एक ऐसा चैनल है जिसने शास्त्रीय संगीत को लगातार ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए अपनी अहम भूमिका निभाई है।
बेशक इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप लोगों ने इतनी बेहतर एक सर्विस की है। मैं समझती हूँ कि आकाशवाणी ख़ास तौर से और दूरदर्शन भी कुछ हद तक इतने अलग अलग, एक तो उनकी आपकी रीच इतनी गहरी है, आप छोटे से छोटे गांव से लेके बड़े बड़े शहर में हैं और संगीत की आपने बहुत एक you know the promotion and propagation आपने बहुत सुंदर किया है। तो आपको बहुत बहुत बधाई हो आपके सारे एफर्ट्स के लिए।
हम्म। चलिए, इससे हमारी और हौसला अफजाई होती है। अच्छा अनुराधा जी, हमें जहाँ तक मालूम है आप तबला जो वाद्य है उसे देखकर हमेशा से आकर्षित होती रही हैं, आप जब छोटी थीं, तो इतने आकर्षण के पीछे वजह क्या रही?
भगवान का रूप है। <laughs> आ, बस उन्हीं का फरमान है शायद। आ, मैं बचपन से एक्चुअली पहले मैं क्लासिकल वोकल मैंने पहले सीखा, आ, गाना सीखा क्लासिकल।
अच्छा। हम्म।
और जब बंदिशें गाती थी मैं तो <clears throat> ऐसा लगता था कि मतलब जैसे एक नेचुरली ये सम खाली कहाँ है या कौन सा ताल है, आ, एक जैसे एक नेचुरल एफिनिटी थी।
जी जी।
शायद वो एक नेचुरली मुझे पता चलता था कि अच्छा शायद ये ताल होना चाहिए जब मैं कोई बंदिश गाती थी।
हाँ।
आ, कोई मुझे बताने के पहले मुझे एक फीलिंग आ जाती थी कि ऐसे होना चाहिए या इस तरह से इसकी इसका इसका ठेका ऐसा होगा तो शायद अच्छा लगेगा।
अच्छा।
तो फिर बचपन में जब ऐसा देखा तो फिर बहुत सारे बड़े बड़े कलाकार हमारे घर पे, मेरे नानी के घर पे आते थे।
हम्म।
तो और वो बहुत मशहूर वो एजुकेशनिस्ट थी।
जी जी।
आ, आ, मेरे नाना एम टी व्यास और सरोज बेन व्यास, आ, दोनों दोनों ने बहुत एजुकेशन के फील्ड में thirty five schools all over India बनाए और शांति निकेतन के लाइंस पे जहाँ पे संगीत के का एक नींव बचपन से ही बच्चों में पड़ता है और वो एक अलग प्रकार की एक एजुकेशन है।
ओके। वाह। हम्म हम्म हम्म। हम्म। ओके।
तो वो हमारे मतलब एक घर में ऐसे ही इतने सुंदर संस्कार मिले माँ बाप से। तो मुझे यही था कि जब गा रहे थे तो पहले तो मेरी मम्मी भी गाती थी।
हम्म।
आ, वो मशहूर पेंटर और राइटर है ईला पाल उनका नाम है।
अच्छा।
और आ, आ, मेरे पिताजी फार्मास्यूटिकल कंसल्टेंट हैं। तो दोनों को शौक़ हमेशा से रहा है संगीत में।
हाँ हाँ।
और माँ गाती भी थी। तो शायद वो सुन सुन के मतलब जब मैं कोख में थी तो वही सुनते थे।
हम्म। हाँ हाँ जी जी
और फिर उसके बाद में जब गाना सीखना शुरू किया तो तबला सीखना चाहिए। ऐसे काफ़ी जो बड़े बड़े म्यूजिशियंस हमारे घर में आते थे
जी जी।
पंडित जसराज जी, पंडित शिव कुमार शर्मा जी और पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी, एन राजम मैम।
हम्म। जी जी जी।
तो इन लोगों को सुन के मतलब लिटरली इन लोगों के गोद में खेला है मुझे, मैंने।
हम्म, वाह वाह।
तो वो एक आशीर्वाद भी मिला मुझे।
हम्म।
और फिर उन्होंने कहा कि तबला सीखो।
हम्म।
तो उस तरह से शुरुआत हुई। लेकिन फ्रैंकली उस समय मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि ये मेरा प्रोफेशन होने वाला है।
हाँ।
वो आगे जाके जब मैं ग्यारह बारह साल में परफॉर्मेंस देना लग, देने लगी और फिर इंटरनेशनली परफॉर्म करने लगी, तेरह चौदह साल की उम्र से मैं परफॉर्मेंस देना शुरू किया all over the country.
वाह वाह। हाँ हाँ।
In fact Bharat Bhavan में मैं पहली बार आई थी जब मैं चौदह साल की थी।
अरे वाह।
तो भोपाल के साथ में बहुत पुराना गहरा संबंध है, क्योंकि मुझे याद है एक बहुत अच्छा एक युवा महोत्सव हुआ था जिसमें मुझे आमंत्रित किया था सोलो बजाने के लिए।
हाँ हाँ। जी जी जी। हम्म हम्म
और मैं सोचती हूँ कि भारत भवन एक बड़ी एक अच्छी सुंदर संस्था है जि, जिसने हमेशा संगीत को बढ़ाया है।
हम्म। हम्म।
ख़ास तौर से मैं मुझे हमेशा मध्य प्रदेश में ये लगा है कि इतना संगीत और इतना संस्कार यहाँ पे जैसे हर एक इंसान में भरा हुआ है।
हम्म। हम्म।
और इसलिए मेरा बहुत सौभाग्य रहा है कि भोपाल, उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर, देवास, हर जगह में मैंने प्रोग्राम्स दिए हैं। मध्य प्रदेश में ख़ास तौर से बहुत परफॉर्म किया है। और हमेशा मुझे यहाँ के श्रोतागण बहुत प्यार और जो इज़्ज़त भरे हुए बहुत अच्छा लगता है।
हम्म। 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 अनुराधा जी, आप को ऐसे ऐसी बड़ी बड़ी सांगीतिक विभूतियों का स्पर्श मिला है, उनका सानिध्य मिला है, उनका आशीर्वाद मिला है कि जिनके आशीर्वाद से आज आप उस मकाम पर हैं जहां पर आप आ, को एक सुनने वाले बहुत ही दिल से चाहते हैं। तो आपको इस मकाम पर आके कैसा लगता है जब आप पीछे मुड़ के देखती हैं, अपने बचपन की यादों को ताज़ा करती हैं तो?
अ, मुझे तो यही लगता है कि आशीर्वाद मुझे बहुत लोगों का मिला और मेरे गुरुओं का मिला। सारे जो बड़े बड़े आर्टिस्ट थे, जैसे कि गिरजा देवी जी, जिनके साथ में मैंने बाद में बहुत बजाया और और अभी अभी भी मैं बजा रही हूँ उनके साथ में, हरी जी के साथ में, उस्ताद शाहिद परवेज़ जी, तो आ, सारे कलाकारों के साथ में बजाया।
हम्म। वाह।
और आ, आ, मतलब मुझे हर किसी से बहुत सीखने भी मिला, प्रोत्साहन भी मिला और एक जो कहते हैं कि आ, मैं एक टोटल आउटसाइडर थी इस फ़ील्ड से क्योंकि मैं म्यूजिशियन फैमिली से नहीं हूँ और वो बहुत बड़ा एक डिसएडवांटेज है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
आ, पहले में जब मुझे जब मुझे तबला सीखना था तो मेरी प्रॉब्लम वहाँ से शुरू हुई कि कोई मुझे पहले तबला सिखाने के लिए तैयार नहीं था क्योंकि मैं लड़की हूँ तो मना कर दिया।
हम्म। हम्म।
फिर जब मैं आ, मेरे भाई ऑलरेडी सीख रहे थे तो मैं उनको देख के मैंने थोड़ा शुरू किया तो फिर कुछ महीनों के बाद में जब टीचर ने देखा बोले अरे आपने कैसे सीखा?
हम्म।
बोले बस आपने मना कर दिया लेकिन मेरी इच्छा थी तो मैंने अपने आप से कुछ कोशिश की।
बिल्कुल।
तो आ, उसके बाद में फिर जब मैं आगे जाती रही जाती रही तो रास्ते मतलब मैं सोचती हूँ कि जो आ, बहुत स्ट्रगल करना पड़ा क्योंकि दो डिसएडवांटेजेस ज़रूर थी एक लड़की होने से मेल डोमिनेटेड फ़ील्ड में बहुत मुश्किल होती है।
हम्म हम्म।
प्लस एक फीमेल एक म्यूजिशियन होना जब आप नॉन म्यूजिशियन फैमिली से हैं तो लोगों को एक वो एक मतलब कि एक नेचुरली एक जो एक घर से आपको मिलता है एक प्रमोशन बोलिए कि जो भी है आपको मिलता है तो वो मुझे नहीं मिला।
माहौल मिलता है। जी। हम्म।
तो मुझे अपना रास्ता खुद तय करना पड़ा। और मुझे सिर्फ़ अपने रियाज और अपने ऑफरिंग्स के मतलब मैं अपने काम को इतना अच्छा करूँ कि लोग मुझे खुद बताएँ। You know कि मेरे लिए बोलने वाला कोई नहीं है।
बिल्कुल।
कोई भी एक आ,
बोलने वाला कोई नहीं था।
जी मेरे लिए बोलने वाला कोई नहीं। आ, तो मुझे सिर्फ़ अपना काम और अपने रियाज और अपने मेहनत के बल पे मुझे आगे जाना है। ये संस्कार मुझे मेरे माँ बाप से मिला।
और ये वाकई काबिल तारीफ़ बात है कि आपने खुद ही अपने दम पर अपना वो मकाम बनाया, अपनी मेहनत से, अपनी निष्ठा से, अपनी लगन से।
जी।
तो वाकई ये बहुत ही आप के लिए बधाई इस हम देते हैं इस बात पर। अच्छा तबला जो वाद्य है उस पर पुरुषों का एक अधिकार आरंभ से रहा है। ऐसे में इस माहौल में एक महिला होते हुए आपको जगह बनाना कितना कठिन था और क्या आपने कभी सोचा था कि मैं वाकई एक प्रोमिनेंट एक ऐसी तबला प्लेयर बन जाऊंगी जो बड़े बड़े हस्तियों के साथ बजाऊंगी?
अम, नहीं मुझे तो बिल्कुल नहीं था कि मालूम नहीं था कि मैं इतने बड़े लोगों के साथ बजाऊंगी। लेकिन मैं ये भी कहूँगी कि मैंने अपने आप को हमेशा कुछ ऐसे अलग करने की कोशिश की है। जैसे कि मैंने स्त्री शक्ति ग्रुप मैंने ये देखा कि बहुत सारे तकलीफ़ हो रही है लड़कियों को।
हाँ।
आ, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट हैंड देखा था कि तकलीफ़ तो है ही।
बिल्कुल। हम्म।
तो इसलिए मैंने कोशिश की कि चलिए मुझे घर से इतने अच्छे संस्कार मिले, गुरु महान मिले और इतने लोगों का मुझे आशीर्वाद मिला, लेकिन वो जो लड़कियां जिनको ऐसा नहीं मिला तो हम उनके लिए क्या कर सकते हैं, ये मैंने सोचा।
जी।
तो इसलिए आ, इसलिए मैंने ये सोचा कि स्त्री शक्ति नामक मैंने एक बैंड का इजाज़ किया। और उसमें ये हिंदुस्तान का first all female Hindustani Carnatic combination group है, जहाँ पे वोकल, इंस्ट्रूमेंटल और परकशन, मतलब कि गायन, वादन और तंत्रकार, ये तीनों का मिश्रण है इसमें।
अच्छा। अच्छा। मिश्रण।
कभी कभी मैं इसमें कथक भी ले देती हूँ, जैसे कि अजंता एलोरा फेस्टिवल या ऐसे कुछ जो डांस के फेस्टिवल्स होते हैं जहाँ पे हम चाहते हैं कि डांस भी किस तरह से एक साथ आता है संगीत के।
हम्म।
तो ये सारे जो हैं, ये सारे fields they are all interconnected, they can't coexist, I mean they cannot exist without each other, they coexist. So ये बात को मुझे बाहर लानी थी। और प्लस जो लड़कियां जो बहुत डिज़र्विंग हैं उनको मुझे अपने तरफ से एक कंट्रीब्यूशन करना था एक एक फील्ड में, कि हम हमारे फील्ड में आ, सिर्फ हमारे लिए हम काम ना करें, हम एक सोसाइटी में चेंज लाने के लिए भी काम करें। तो ये मेरे हमेशा से एक रही है। तो 96 में मैंने स्त्री शक्ति क्रिएट किया और आज तक 21 साल हो रहे हैं और हम देश विदेश में बहुत बड़े बड़े से बड़े फेस्टिवल्स जैसे कि वॉमैड फेस्टिवल, जहाँ डेढ़ लाख लोगों के लिए मैंने परफॉर्म, हम लोगों ने परफॉर्म किया, आ, जो वहाँ पे, हाँ, और rhythm sticks festival, Barbican hall, बहुत सारे, मतलब बहुत सारे masters of the music festival.
हम्म। क्या बात है। हाँ। मतलब कोई भी जगह छूटी नहीं है, मतलब जो खास जगह है सब पे आप परफॉर्म कर चुकी हैं।
जी, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि, और आज तक ये बात मुझे आ, मेरी कोशिश रहती है कि मैं क्या और कर सकूं। और दूसरा कि मैं इसी संदर्भ में एक फीमेल एम्पावरमेंट एंथम भी बनाया पिछले साल, क्योंकि हमारे ट्वेंटियथ ईयर था और हमारा बहुत बड़ा टूर था यूरोप का, आ, करीब बारह कॉन्सर्ट्स थे ऑल ओवर यूरोप।
अरे वाह। हाँ हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो आईसीसीआर ने ये प्रोग्राम पूरा टूर किया था।
किया था।
तो इनफैक्ट सुषमा स्वराज जी ने हमें बुलाया था फॉर इंटरनेशनल वुमेंस डे, वहाँ परफॉर्मेंस देने के लिए, और बहुत सारे जो प्रोमिनेंट वुमेन लीडर्स हैं वो भी आए थे।
हाँ हाँ।
बहुत टॉप जो लोग हैं वो उन्होंने ये देखा और सुषमा जी ने ख़ास इसको सराहा कि वो मुझे मतलब प्रोग्राम के बाद में ऐसे लिपट गई, बोली कि <laughs> आपने you made India and women proud.
मतलब आपने स्त्री की जो शक्ति है, जो मातृशक्ति है, उसको सबके सामने उभारा और उजागर करके दिखाया।
हाँ हाँ, कि कि मैं लोगों, मैं ऐसे एक अवेयरनेस क्रिएट करूँ कि लोगों की जो एक माइंडसेट है कि औरतों को हम सेकंड रेट मानते हैं या हम उसको इतना इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं देते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
आज भी आप देखिए कि फेस्टिवल्स हो रही हैं ऑल ओवर द कंट्री, लेकिन लड़कियाँ, लड़कियों का या औरतों का रिप्रेजेंटेशन इन those festivals बहुत कम है कंपेयर टू मेन।
बिल्कुल।
तो आ, शायद ये धीरे धीरे ये सब एफर्ट्स करने से थोड़ा सा जी।
नहीं बिल्कुल, जो आप प्रयास कर रही हैं उसमें कामयाबी तो मिलेगी ज़रूर।
और और इसलिए मैंने एक फीमेल एम्पावरमेंट एंथम बनाया।
ये क्या एंथम है, इसके कुछ बोल हैं?
इसमें ऐसा है कि खुद को तू पहचान दे, खुददारी को चूम ले, पढ़कर अपनी पहचान बना, स्त्री शक्ति की मिसाल बने।
वाह।
तो ये एक sort of an inspirational thing है कि औरतों को हमें काफ़ी बार क्या होता है कि औरत औरत की सबसे बड़ी एनिमी होती है।
हम्म।
जैसे कि आपने देखा ही होगा कि हम ही दूसरे लड़कियों को नहीं बढ़ाते हैं, तो हम सोसाइटी में एक वो एक अवेयरनेस क्रिएट करें, इसलिए मैंने ये लिखा लिखा भी है, कंपोज भी किया है और आ, और उसको आ, मेरे ग्रुप, मतलब ये एक पूरा एक गाना है।
हम्म। अरे वाह। इसको गा के सुनाएंगे आप?
अरे मैं <laughs> मैं आपको सुना दूंगी।
थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा गा के सुनाइए। <laughs>
<laughs> लेकिन उसमें ऐसा ही है कि तो इसमें कि डाउरी, सती, फीमेल फीटिसाइड जो आ, है उसके विरुद्ध हम सब जुड़े और आ, हमारे देश को मतलब जैसे कि आ, सारी लड़कियां पढ़ें लिखें, अपने आप को इतना सक्षम बनाएं कि हम आ, आदमियों के साथ कंधा मिला के इस देश को समृद्ध करें।
हम्म। समस्याएं जो हैं। हाँ। हम्म। क्या बात।
ये इस प्रकार का एक एंथम है, उसी प्रकार से पूरा उसको लिखा है मैंने।
सुना दीजिए।
आ, अरे नहीं <laughs> नहीं नहीं मैं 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 वो मैं आपको सुनाऊंगी ज़रूर।
<laughs> थोड़ा सा सुना दीजिए। <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा।
तो आ,
तो चलिए, हम आपको इस के लिए बहुत ही बधाई देते हैं क्योंकि आपने इतना बहुत ही बड़ा पुनीत कार्य किया है। यदि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें जुड़ जाएंगे तो ये अभियान आगे चल निकलेगा।
जी, और इसी के कारण मुझे जो the brand ambassador for the ministry of women and child, क्योंकि यही जो फीमेल एम्पावरमेंट की जो है, जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो इसी संदर्भ में मिनिस्ट्री ने मुझे आ, योगा डे एक हुआ था अभी जो 21 जून को हुआ, तो उसमें करीब एक लाख विलेजर्स सांगली डिस्ट्रिक्ट जो महाराष्ट्र में एक डिस्ट्रिक्ट है, उसमें जत करके एक एरिया है, वहाँ पे थोड़ा सा आ, मतलब फीमेल फीटिसाइड ज़्यादा है ऐसे मुझे, तो मिनिस्ट्री ने मुझे एज अ एम्बेसडर वहाँ भेजा टू क्रिएट अवेयरनेस।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। इक्कीस जून को। हम्म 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 हम्म
तो आ, उससे ये हुआ कि जब एक लाख लोगों ने इस चीज़ को, जब एक तो मैंने ये एंथम उनको सुनाया और उसको उसको you know उनको समझाया, उनको इंस्पायर किया कि we need to give equality to women and we need to educate and give them the right skills so that they can become contributors to society, right?
हम्म। बिल्कुल। तो ये तो बात हो गई नारी सशक्तिकरण की। अनुराधा जी, हम आते हैं आपकी शुरुआती दौर में जब आप तबला नवाज़ उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब के सानिध्य में तबले की शुरुआत आपने की, तो आ, क्या आपका वो उस समय का तालीम थी और कैसे आप उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब से जुड़ गई और उनके सानिध्य में आपको कितनी आपने तल्लीनता से तबला सीखा?
देखिए, उनसे इतने बड़े महान गुरुओं से सीखना, उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब, उस्ताद ज़ाकिर हुसैन साहब, ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात रही, आ, क्योंकि वो ख़ुद इतने महान हैं कि वो दे सेट द बार कि उनको क्या चाहिए, वो वहाँ तक आपको पहुँचना ही बहुत बड़ी बात होती है। तो आ, मुझे हमेशा से यही यही था कि जब मैं अब्बा जी के पास में मैं गई, मतलब उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब को अब्बा जी कहते हैं क्योंकि हमारे पिता समान है, वैसे तो वो मेरे ग्रैंडफादर समान थे लेकिन पिता समान हम कहते हैं।
हम्म। बिल्कुल। जी जी।
आ, तो आ, जब हम गए, जब मैं गई तो मैंने यही कहा कि अब्बा जी आप मुझे अपना चौथा बेटा समझ के मुझे सिखाइए, क्या है, ताकि मेरे अंदर कोई कमी ना हो, मतलब मुझे मारिए पीटिए जो चाहे करिए, लेकिन मुझे इतना अच्छा सक्षम बनाइए कि मेरे अंदर कोई कमी ना हो।
हम्म।
तो जब उन्होंने ये देखा कि ये समर्पण की भावना है, क्योंकि मैं हमेशा सोचती हूँ कि गुरु का सच में आशीर्वाद मिलने के लिए पहले शागिर्द को समर्पण होना पड़ता है, तभी गुरु अपने अपनी ज्ञान की जो एक तीसरी आंख है वो तब खोलते हैं।
होना पड़ता है।
तो इसके लिए मैं यही समझूंगी कि मेरे माँ बाप ने मुझे इस तरह से एक वैल्यूज़ दिए कि मैं उनके पास गई। एक्चुअली मैं उन मैं पहले बनारस घराने से ऑलरेडी मैं सीख रही थी आ, इन और मैं बजा रही थी साढ़े दस साल की उम्र से, मतलब मानिक राव पोपटकर, मदन मिश्रा जी से।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद में फिर जब मैं तेरह चौदह साल की थी तब मैंने उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब से सीखना शुरू किया और और उनसे सीखना और you know एक तो वो, और फिर मैंने सोलह साल की उम्र में पहली बार जाकिर भाई के साथ में बजाया और उसके बाद में अब्बा जी के साथ में बजाया और फिर तो वो शुरुआत हुई तो फिर चलता रहा।
हम्म हम्म। हाँ। तो कुछ उस शैली के बारे में बताइए ना, उनकी सिखा सिखाने का ढंग क्या था उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब का और उस्ताद ज़ाकिर हुसैन साहब के साथ आपने किस प्रकार की ऐसी चीज़ों को सीखा है जो अमूमन कम देखने को मिलती हैं?
अब्बा जी का जो सिखाने का तरीका है वो बड़ा अ, अनोखा था कि वो शुरुआत कर लेते हैं एक चीज़ का, जैसे कि एक पेशकार हो गया तो शुरुआत कर लिया और जैसे शुरुआत मतलब you had to hit the ground running <clears throat> ये वाली बात थी कि उन्होंने सोचा और आपने करना चाहिए
हम्म। हम्म।
कि इतना आप अपने आप को दिमाग, आप अपने दिमाग को इतना शार्प बनाओ कि उन वो सोचे और आप कर सको।
इनोवेट,
मतलब कि आप एकदम, एक तो कल्पना शक्ति से पहले आपका जो पिकअप पावर होना चाहिए वो इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि आप उनके फास्ट दिमाग के साथ में तालमेल बिठा सको।
कल्पना शक्ति, तालमेल बिठा सकते।
और उन्होंने ये सोचा, मतलब समझिए कि धा धा तिन्ना धा धा तिन्ना धरी तक तक तिन्ना गिना धा धा तिन्ना कर धरी तक तक तिन्ना गिना तिन्ना धरी तक तक तिन्ना गिना धा धा। अब ऐसे उन्होंने कहा तो नेक्स्ट सेकंड मुझे पिकअप करना है।
वाह।
तो इतना ये उनका मतलब लेवल ऑफ टीचिंग वो स्टार्टिंग फ्रॉम देयर,
हम्म। हम्म।
वो यहाँ से नहीं स्टार्ट कर सकते थे, वो वहाँ से स्टार्ट करना।
हम्म।
तो पहले अपने आप को इतना आपको स्ट्रांग बनाना चाहिए कि आप इमीडिएटली पिकअप कर सको यहाँ से भी और फिर यहाँ से हाथों से आप एग्जीक्यूट कर सको। तो the the bar was very you know from was set from a high place.
और यही शैली शायद ज़ाकिर हुसैन साहब की भी रही होगी।
हाँ, उनकी भी ऐसे ही है, उनकी थोड़ी सी अलग शैली है। अ, अ, और बहुत दोनों ने मतलब एक जो कहते हैं कि ज- एक समर्पण की भावना से मैंने सीखा और उन्होंने एकदम दिल खोल के ज- मुझे मतलब झोली भर दी।
हाँ।
तो आ, ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है क्योंकि आ, कि गुरु से इतना आशीर्वाद मिलना, गुरु से इतना सीखना मिलना। जैसे कि एक मैं आपको एक इंसिडेंट बताती हूँ कि मैं गई थी अब्बा जी के साथ में कोल्हापुर में बजाने।
हम्म।
तो कोल्हापुर गए तो एयरपोर्ट गए तो वो फ्लाइट कैंसिल हो गई थी, तो उनको आना था वापस। तो बोले बेटा जाके गाड़ी अरेंज करो। तो गए तो मैंने सब गाड़ी वाड़ी अरेंज की और वो छोटी सी वो जो ओमनी गाड़ी है मारुति की थी, जिसमें मतलब कुछ ज़्यादा शॉक एब्जॉर्बर्स नाम की चीज़ नहीं है ज़्यादा, तो उसमें हम लोग कोल्हापुर टू बॉम्बे करीब पंद्रह सोलह घंटे की जर्नी और रास्ते भी ख़राब थे, तो हम वापस आए।
जी। हम्म, नहीं। वाह।
और उसमें उस्ताद अलारा खान साहब, अम्मा जी मतलब उनकी वाइफ, और उस्ताद सुल्तान खान साहब, हम लोग साथ थे। अब गाड़ी काफ़ी छोटी, तो सुल्तान खान साहब आगे सीट में बैठे थे, अब्बा जी और अम्मा जी दोनों सीट पे पीछे, और मैं नीचे अब्बा जी के चरणों में मैं बैठी रही और मैं बैठी रही और और फिर मैंने उनको ऐसी बात शुरू की।
जी। अरे! हुँ।
अभी उनका थोड़ा मूड गुस्से में थे क्योंकि फ़्लाइट लेट था, हो गया था वो सब जो भी गड़बड़ हो गई थी, बाय रोड जाना है और लंबा जर्नी, लंबी जर्नी।
हाँ। जी, जी। बाय रोड जाना पड़ा।
तो बोले कि तो मुझे उनको वापस मूड में लाना था। तो मैंने उनको कहा अब्बा जी वो जो मैंने कल अली अकबर खान साहब का एक आ, मैंने सवाई गंधर्व में प्रोग्राम में उनका सुना था दो तीन दिन पहले, जाकिर भाई तबले पे थे और उन्होंने ये साढ़े आठ मात्रा बजाई थी, तो वो कैसे होता है करके मैंने बात शुरू कर ली, वो कैसे होता है।
हुँ। हाँ।
तो ऐसे उन्होंने कहा अरे ये कैसे बात शुरू कर ली है, ये इस तुम्हें क्या मतलब क्या। मैंने कहा नहीं बजाते कैसे अब्बा जी थोड़ा बताइए। तो शुरुआत कर ली, मतलब द होल आइडिया वाज कि वो वो ख़राब चीज़ को भूल जाए और वापस तबले में आ जाए वापस, क्योंकि एज अ शागिर्द मेरा पहला धर्म होता है कि मेरे गुरु के की हिफाजत मैं करूँ और उनकी शान में बनूँ, ये तब शागिर्द कहलाती हूँ मैं।
हुँ। हाँ, हाँ। सही बात। बिल्कुल। हुँ। बिल्कुल सही बात।
तो शान कहलाने के लिए पहले तो मुझे उस तरह से समर्पित होकर सीखना पड़ेगा कि मैं लायक बनूँ।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो आ, बस उन्होंने फिर सीखना शुरू कर दिया, सिखाना शुरू कर दिया। साढ़े आठ मात्रा, फिर साढ़े पाँच, फिर साढ़े छः, सात, एक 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 ताल वो खोलते गए और पूरी पूरी जर्नी पंद्रह सोलह घंटे की बस कैसे निकल गई पता ही नहीं चला, पता ही नहीं चला।
हुँ। कब निकल गई? <laughs> पता ही नहीं चला। हाँ।
तो ये ही वॉज अ मतलब क्या बोलते हैं ना, in inexhaustible power house of creativity.
hmm, वाह, वाह! तो आपने दोनों उस्तादों के साथ कहाँ-कहाँ ऐसे शो किए जो वाक़ई यादगार बन पड़े?
हर एक लम्हा उनके साथ यादगार है। शो की तो शो तो एक एक अल्टीमेट हाई पॉइंट होता है।
हुँ।
uh, एक मुझे याद है कि जाकिर भाई के साथ में इलाहाबाद में पहली बार मैंने बजाया था जब मैं सोलह साल की थी।
हुँ।
इनफैक्ट वो वीडियो नेट पे भी है।
अच्छा।
और उसमें भी ऐसे ही था कि वो उनका एक अलग स्टाइल है सिखाने का। तो उन्होंने तो मुझे ऐसे कह दिया कि भाई मैं तो कल जा रहा हूँ, आप सोलो बजा लीजिए। एक दिन पहले उनका प्रोग्राम वहीं पे था, बुद्धदेव दास जी के साथ में बजा रहे थे।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो बोले कि मैं कल जा रहा हूँ तो आप बजा लेना। तो फिर मैंने फिर मैंने कहा भाई आप, मैं बजाऊंगी तो मेरे ऊपर अंडे पड़ेंगे, आपका नाम दिया हुआ है और मैं तो मैं कुछ भी नहीं हूँ।
सही बात।
तो बोले कि नहीं आप ऐसा करो, आप ये जो कथक डांसर है इनके साथ आप बजा लेना। अब मैंने उस टाइम में कथक के साथ नहीं बजाया था, पहले रियाज थोड़ा किया था लेकिन प्रोग्राम नहीं दिए थे।
हुँ। नहीं दिया।
तो उन्होंने कहा बस इनके साथ आप बैठ जाइए और बजाइए। तो पूरे रात में बैठ के वो कथक डांसर के साथ में धातुना का वो सारी गतें याद की सब कुछ।
रिहर्सल करती रही।
फिर दूसरे दिन जाकिर भाई बोले कि मैं जा रहा हूँ, तो लेकिन पूरे दिन मैं रियाज करते रहे और फिर शाम को देखती हूँ मैं आ, बाहर आई मैं तैयार होने के लिए कि चलिए प्रोग्राम में जाना है, तो मैं उनको देखती हूँ तो वो वहीं है, वो गए नहीं।
हम्म। हाँ हाँ।
तो मैंने कहा क्या हुआ आप गए नहीं? तो बोले हाँ नहीं मैंने प्लान चेंज कर दिया तो मैं बजा रहा हूँ। मैंने कहा अरे thank God तो आप बजा रहे हैं, तो मुझे शांति हुई, रात भर जाग, जागरण हुआ।
हाँ हाँ। और सरप्राइज़ उन्होंने दिया आपको।
तो हाँ, तो मैंने कहा तो फिर मतलब मुझे बजाना नहीं है ना? मैंने कहा नहीं कथक के साथ नहीं बजाना है, लेकिन मेरे साथ बजाना है।
अच्छा।
<laughs> तो तो मैंने कहा क्या बजाना है?
हाँ।
बोले तबला बजाना है। मैंने कहा नहीं तबला तो बजाना है, लेकिन बजाना क्या है वो बताइए।
हाँ।
बोले देखता हूँ मैं वहाँ पे क्या पता नहीं देखता हूँ। तो अब हम लोग ग्रीन रूम में गए, तो ग्रीन रूम में गए तो मैंने फिर उन्होंने कहा कि आपकी उम्र कितनी है?
हाँ।
तो एक्चुअली मेरी उम्र पंद्रह थी। तो मैंने कहा पंद्रह। बोला ठीक है मैं पंद्रह मात्रा बजाता हूँ। मैंने कहा नहीं नहीं सोलह है।
<laughs> ताकि तीन ताल बजा सकें।
तीन ताल बजा सके। तो मैंने उनका कहा नहीं नहीं सोलह है।
हाँ। हाँ।
तो बोला यार नहीं आ, तो इस तरह से फिर उन्होंने वहाँ पे सोलह मात्रा बजाए।
हम्म। हाँ।
और आ, बहुत, और फिर उनका सिखाने का तरीका भी ऐसे था, ऐसे है कि to push you to the limits. जैसे कि कुछ भी उनको आ, जैसे वो प्रोग्राम था तो अगर उनको कुछ सिखाना है तो रात मतलब जैसे मुझे ना दिन ना ना दिन ना ना दिन ना दिन ना, अब वही चीज़ में बजाने को बिठा दिया तो बोले कि मैं आता हूँ। अब मैं आता हूँ मतलब दो घंटे तीन घंटे चार घंटे मैं अब लगी हूँ रियाज में।
बिल्कुल।
तो वो एक जो बात है कि भाई आपने कह दिया तो कि रात मैं क्या मैं उनकी मतलब पैर दबा रही हूँ और उस समय वो कुछ बोल देते थे जो एक
बिल्कुल।
you know एक जो एक कहते हैं ना गुरु मंत्र जो कहते हैं, तो इस प्रकार का उनका सिखाने का तरीका अलग है।
हम्म।
और प्लस जब वो आमने सामने सिखाते हैं तो उनका एक अप्रोच टू म्यूज़िक बहुत ही he is like you know he is a magician on the tabla, वो तो है ही मतलब बियॉन्ड ग्रेट है, लेकिन uh, उनका एक बहुत intelligent approach to approaching things है।
हम्म हम्म हम्म, जी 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 जी। हाँ हाँ। हम्म।
जैसे पेशकार को किस तरह से हम देखते हैं या वो वो किस तरह से सोचते हैं उसके बारे में, तो उनकी जो सोच है it has affected my life also, you know the way he he thinks about things, the way he so इसलिए मुझे दोनों से मतलब ये तो एक बहुत लंबा सब्जेक्ट है, उस पर पूरा अपना इंटरव्यू करना पड़ेगा कि क्या क्या कैसे कैसे सीखा।
हाँ <laughs> बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन आपको मतलब दोनों की शैलियों से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला और इसने आपको एक नया अनुभव भी दिया।
हम्म। और ख़ास तौर से बायां बाएं के टेक्निक्स कि जैसे ज़ाकिर भाई अपने बाएं के लिए बहुत प्रसिद्ध हैं और वैसे हर चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन बायां उनका एक ख़ास तरह से वो बजाते हैं, तो वो उन्होंने ख़ास मुझे सिखाया।
हाँ। जी जी जी।
और ये मैं सोचती हूँ कि मुझे बहुत I am probably the only disciple जिन्होंने उन दोनों से मुझे सीखने को मिला। काफ़ी लोग हैं उन्होंने अब्बा जी से सीखा है या जाकिर भाई से सीखा है, पर मुझे दोनों से मिला, तो ये आशीर्वाद रहा है।
तो इन दोनों से जो आपने सीखा है तो आप अनुराधा जी कुछ नवाचार भी करती हैं, कुछ तबले में कुछ नई चीज़ों को भी आविष्कृत करने की कोशिश भी करती हैं?
जी बिल्कुल, इनफैक्ट वो वो भी मैं मैं उनसे बहुत इंस्पायर्ड रहती हूँ कि अभी जैसे आज मेरी जो प्रस्तुति रहेगी वो एकल तबला वादन नहीं है सिर्फ, वो तबला जुगलबंदी है। और ये मैंने किस तरह से क्रिएट किया है कि नॉर्मली हम सोचते हैं कि तबला जुगलबंदी या जुगलबंदी होता है दो शब्द के बीच, आ, तो दो जो तंत्रकार होते हैं वो जो भी होते हैं, तो उनके जैसे एक सितार सरोद के साथ में एक हो गया, या आ, दो गाने वालों के साथ में जुगलबंदी होती है।
हम्म हम्म।
तो यहाँ मैंने इस तरह से किया है कि खुद के साथ जुगलबंदी, तो Anuradha Pal इन tabla jugalbandi with her self, ये मेरी खुद की कॉन्सेप्ट है।
क्या बात।
इसलिए आप देखेंगे कि दो तबले हैं और कीबोर्ड यूज़ कर दी हूँ मैं, जो ए, आ, और वहाँ पे दो राग लेती हूँ, प्लस जो जुगलबंदियाँ हैं, कभी वो पखावज और तबले के बीच में है, कभी वो आधुनिक और पारंपरिक के बीच में है, कभी वो पुरुष और प्रकृति के बीच है, तो अर्धनारेश्वर भी है उसमें।
वाह।
तो उसमें अलग अलग प्रकार की जुगलबंदियाँ मैं प्रस्तुत करती हूँ। प्लस मैंने एक और भी एक चीज़ पिछले साल बनाई है, ये कॉन्सेप्ट जो है तबला जुगलबंदी, ये मैं एक्चुअली करीब दस साल से मैं इसको देश भर में और विदेश में मैं प्रेजेंट कर रही हूँ, और ये मेरा खुद का इनोवेशन है और कॉन्सेप्ट भी मेरा है, और अभी पिछले साल से कीबोर्ड लेके मैं भी चल रही हूँ।
ये मतलब आपका नया इनोवेशन है।
तो मैंने कहा कि एक पाँच एक वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट को एक इंडियन कॉन्टेक्स्ट में कैसे डाला जाए,
हम्म वाह वाह।
क्योंकि ये दुनिया, we have to break these divides कि ये तुम्हारा ये मेरा ऐसा कुछ नहीं, ये सिर्फ एक संगीत, संगीत सिर्फ हम सबका है, और एक ही संगीत ही एक ही चीज़ है जो जो जिसके एक ही रिलीजन है, वो है मतलब कि एक प्यार का रिलीजन है, और कोई भी चीज़ नहीं है, मतलब ये मेरा तेरा कुछ नहीं है इसमें।
बिल्कुल। कुछ नहीं है।
तो इसलिए हमेशा से मेरी एक एक ज़रूरत रही है To find some way of connecting with society, to expand my influence to beyond just कि मेरा प्रमोशन नहीं, हम और के लिए, औरों के लिए क्या कर सकते हैं और सोसाइटी के लिए हम क्या कर सकते हैं और संगीत को बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं।
हम्म।
तो इसने मैंने इसमें क्या किया है कि क्लासिकल बंदिशों को लेके उसको किस तरह से एक मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में डाला जाए।
हम्म। हम्म।
जैसे कि एक बहुत प्रसिद्ध मेरी कॉम्पोजिशन हुई है, आप उसको यूट्यूब पे भी देख सकते हैं कि जैसे कि मदर और डॉटर की का इंटरेक्शन, कि हर हर घर में ये होता है कि बच्चे को उठाना सुबह माँ का काम रहता है, अब बच्चा सोना चाहता है, माँ उसको स्कूल भेजना चाहती है तैयार करके, तो उन दोनों की एक जुगलबंदी होती है, वो भी एक <laughs> इसमें ऐसा होगा जैसे कि मैं सुस्त हूँ, मैं अपनी ही कहानी बताती हूँ क्योंकि मैं आ, मेरे घर में बहुत पढ़ाई लिखाई का बहुत ये है, आ, सारे मेरे मेरे फैमिली में सारे डॉक्टर्स इंजीनियर्स बहुत हैं और आ, मेरे मेरे फादर और मदर दोनों फर्स्ट आए पूरे यूनिवर्सिटी में, बी एच यू में, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में फर्स्ट आए पूरे यूनिवर्सिटी में, तो इसलिए हमारे यहाँ पे पढ़ाई लिखाई का बहुत है।
अच्छा। हम्म। थोड़ा एक नमूना दिखाइए ना हमारे श्रोताओं को। हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म। हाँ हाँ। जी जी।
आ, तो उन्होंने, तो मेरी माँ मुझे उठा रही है और मैं पहले मैं मैं सुस्त हूँ तो मैं सुना देती हूँ आपको कि मैं सुस्त हूँ और माँ उठा रही है कि देखिए टाइम देखिए, और मैं बोलती हूँ तो धात्रिक देखिट कात्रिक देखिट धींग धींग ताकिट ताकिट धात्रिक देखिट कत गदी गिन दा माँ गदी गिन त्राण धा तिकट दिंग दिंग तिकट तिकट धरक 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 दिंग दा धात्रिक देखिट कत गदी गिन, ये मैं हूँ, धरक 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 दिंग दा धात्रिक देखिट कत गदी गिन दा धरक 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 दिंग दा धरक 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 दिंग दा धरक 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 दिंग दा धात्रिक देखिट कात्रिक देखिट दींग दींग ताकिट ताकिट धात्रिक देखिट कत गदी गिन दा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। उठा रही हाँ। <laughs> वाह वाह।
तो इस तरह से मैं कह रही हूँ मुझे सोने दीजिए, और वो कह रही उठो, और हमारे दोनों के बीच में जुगलबंदी होती है।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर। हाँ। जुगलबंदी हो रही है।
फिर घिंत्राण दा तिरकट धरक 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 दिंग दा धात्रिक देखिट कत गदी गिन दा धरक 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 दिंग दा धात्रिक देखिट कत गदी गिन दा धरक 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 दिंग दा धरक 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 दिंग दा धरक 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 दिंग जा।
क्या बात है, बहुत सुंदर बहुत सुंदर, बहुत ही सुंदर जुगलबंदी। तो उस तरीके से आपने तबले में इस तरह के नए नए प्रयोग किए हैं, है ना?
जी।
आपने कुछ फिल्मों में भी अनुराधा जी के अपनी तबला वादन का हुनर दिखाया है, कुछ बताइए उसके बारे में।
आ, ये जैसे गजगामिनी एक बहुत प्रसिद्ध फिल्म निकली थी, एम एफ हुसैन साहब जो मशहूर पेंटर हैं,
हाँ जी जी।
तो वो मेरे आ, मेरी मम्मी के गुरु भी रहे, मेरे मम्मी ने पेंटिंग उनसे सीखा और मैंने बचपन से उनको देखा।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
और आ, एक बार वो मेरे प्रोग्राम में आए,
हम्म।
तो वहाँ प्रोग्राम में वो बाबा अलाउद्दीन खान साहब के यहाँ प्रोग्राम था, चल चल रहा था उनका समारोह।
हम्म।
वहाँ आए तो बड़े खुश हो गए, वहाँ पे मेरा सोलो था।
हम्म।
तो आए और फिर दूसरे दिन सुबह वो रफ़ कट जो फिल्म का है वो लेके आ गए घर पे।
जी। हम्म।
तो बोले आपको ये फिल्म करनी है, इसका म्यूज़िक करना है।
हम्म।
मैंने कहा अरे थैंक यू, आप आपने इतनी मुझे इज़्ज़त दी, लेकिन उससे अच्छा कि आप किसी और को बोल दीजिए जो बड़े हैं, आप ए आर रहमान साहब को बोल दीजिए, जाकिर भाई को बोल दीजिए, जिनको भी आप तो सब पूरी दुनिया आपके लिए काम करना चाहेगी।
हाँ। हम्म।
बोले नहीं, आपने जो स्ट्रगल किया है और आपने जो सिद्ध किया है, दोनों की जो एगनी एंड एक्सटेसी आपसे ज़्यादा कोई नहीं जानता।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
और ये film is about women, it's about the struggle of women through the ages.
hmm.
तो मैं चाहता हूँ कि ये जो आपने जो एक फर्स्ट हैंड देखा है उसके बारे में पढ़ना देखना वो अलग चीज़ है, उसको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस करके स्ट्रगल करना वो तुमने किया है। एंड आपके काम में आपका तबला गाता है, आपका तबला बोलता है, और यही बात मैं चाहता हूँ फिल्म में आए, तो इसलिए आपको ही करना पड़ेगा ये।
हम्म।
तो बस उन्होंने दे दिया। और फिर मैंने बहुत स्टडी किया कि क्योंकि इतनी सुंदर फिल्म बनी है और इतना वो डीप मीनिंग्स हैं उसके, बस इतना ही उन्होंने ब्रीफ दिया। तो फिर मैंने हर रोज़ मेरी माँ के साथ में उसको देखा, समझा। मेरी माँ के थ्रू बहुत मुझे इंसाइट्स आए, क्योंकि मेरी माँ मशहूर पेंटर होते हुए साथ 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 में उन्होंने मुझे बहुत इंस्पायर किया है। ये भी मैं आपको बात बताना चाहती हूँ, क्योंकि as a in my journey as an artist मैं हमेशा सोचती हूँ कि गुरु तो आपको उन्होंने तबला सिखाया, बहुत कुछ सिखाया मुझे, लेकिन एक passion for
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। music,
passion for life, passion for life, unless you are committed to living every minute beautifully, unless you, मतलब मेरी माँ ये मुझे हम, हम हर रोज़ जब मैं स्कूल से आती थी बोलो चलो रियाज़ करो, मैं बोलती थी अरे हाथ दुख रहा है इतना, मैं आधा घंटा रियाज़ करके मैं रुक जाती थी।
life
चलो रियाज़ करो और करो, जब तक रियाज़ नहीं करोगे तब तक और नहीं अच्छा होगा। मेरे पिताजी ने भी यही किया कि जबकि वो म्यूजिशियन फैमिली से नहीं है, लेकिन इतने इतना मुझे एक गाइडेंस देना, प्रोत्साहित करना, और हमेशा जब जैसे जैसे मतलब स्कूल से शुरू हुआ तो अवार्ड्स पे अवार्ड्स, अवार्ड्स पे अवार्ड्स मिल, मुझे मिलते रहे।
नहीं है।
लेकिन मेरे माँ बाप ने एक ही चीज़ मुझे सिखाई कि जब भी कुछ अवार्ड्स मिले ना, तो ये सोचो कि आपने कुछ लोगों को खुश किया, आपको आपने अपने आप को और कितना खुश करना है, और काम करो, जितना और रियाज करोगे और सीखोगे उतना और अपने आप को खुश करोगे। अपने आप को खुश करना मतलब क्या कि you set your standard so high कि आपने ये अचीव किया, लेकिन by the time you have achieved it you have already move to the next thing कि हमें और भी एक्सेलेंस चाहिए। ऐसा नहीं कि और प्रोग्राम चाहिए, ऐसा नहीं कि हमें और नाम और पैसा चाहिए, लेकिन हमारा काम और अच्छा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो हमेशा हर प्रोग्राम के बाद में ये बोलते थे कि जाके सुनो, देखो और अच्छा कितना कर सकते हो।
क्या बात मतलब हर कदम कदम पे उन्होंने आपको इंस्पायर किया बहुत है ना?
बहुत मेरे मतलब ये जो संस्कार है वो मुझे माँ बाप से मिले हैं और भगवान की कृपा है कि मेरे हस्बैंड भी बहुत सपोर्टिव हैं और वो वो भी खुद एक एक म्यूजिशियन का दिल रखते हैं, जबकि म्यूजिशियन नहीं है, लेकिन म्यूजिशियन का दिल रखते हैं और वो भी बहुत एनकरेजिंग, सपोर्टिव एंड अंडरस्टैंडिंग है।
हम्म। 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 हाँ। हम्म।
तो श्याम शर्मा उनका नाम है।
जी।
तो मैं यही कहूँगी कि बचपन में मेरी माँ ने, माँ बाप ने एक बात मुझे कही थी जब मुझे बहुत रिजेक्शन मिल रहा था, बहुत रिजेक्शन मिल रहा था, सब लोगों से बोल रहे थे नहीं तुमसे नहीं होगा, नहीं तुमसे नहीं होगा, तुम क्या कर लोगे, तुम तो लड़की हो, तुम लड़की जात हो।
हम्म। हम्म। जी।
तो जब मुझे बहुत, मैं एक बार बहुत उदास थी, तो मेरे माँ बाप ने मुझे कहा कि खुद को कर बुलंद इतना कि बंदा खुद पूछे बदा कि खुदा खुदा खुद पूछे, बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है।
खुदा बंदे से खुद पूछे। खुदा बंदे से बंदे बताते
तो अपने अंदर इतनी हट हो और इतना काम हो और इतना कि आप कर सको। तो आ, इसलिए मैंने अपने आप को कभी रोका नहीं कि अगर जैसे बचपन में मुझे किसी ने कहा कि आप खुद आप खुद तबला, खाली आप सोलो तबला बजाओ, मैंने कहा नहीं, मुझे गाने के साथ में, इंस्ट्रूमेंटल के साथ में, डांस के साथ में, सब के साथ में मुझे बजाना है। उसमें सब में मुझे बहुत परिश्रम करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा और काफ़ी कुछ झेलना पड़ेगा, लेकिन मैं करने के लिए तैयार हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं इस फील्ड में I do justice to this music.
हम्म। हम्म। बिल्कुल। आपने गजगामिनी के अलावा फिर और कौन सी फ़िल्म की?
<coughs> मैंने अलग उसमें कमीशनड वर्क बहुत किया मैंने।
अच्छा।
फिल्म मुझे ऐसी कोई मिली नहीं जो जिसमें इसका काम हो सके। मैंने और भी काम किया जहाँ पे फिल्म, जहाँ पे जैसे अभी एक फिल्म आने वाली है, उसमें अक्षय कुमार और सोनम कपूर की फिल्म है और उसमें भी मैंने किया है तबला, उसमें मैंने पूरा बजाया है।
अच्छा। अच्छा।
और उसमें सोनम कपूर's पर्सनैलिटी एंड मतलब उनका जो भी है वो इट्स मॉडल अराउंड मी, इस तरह से बनाया है।
हम्म।
तो उनको मतलब इस तरह से it the film is called Pad Man and इस इस तरह से उसको बनाया है कि इट्स इट्स इंस्पायर्ड, हाँ मतलब it the film is as if inspired on me, उस तरह से उन्होंने बनाया है।
हम्म तो इस तरह के आपने सहयोग किया। तो लड़कियों को इस फील्ड में आने के लिए आप क्या सलाह देना चाहती हैं? क्योंकि आप जानती हैं कि गिने चुने नाम ही होंगे जिसमें महिला तबला वादक शामिल हैं, तो ऐसी लड़कियों को आप क्या कहना चाहती हैं?
मैं किसी को सलाह नहीं देती हूँ, मैं इतना ही कहती हूँ कि बस आप कई बार मैं देखती हूँ कि बहुत सारे लोग थोड़ा बजाने लगते हैं या थोड़ा उनका नाम होता है तो they give up the search और या उनको घमंड हो जाता है। तो मैं जितना मैंने इतना ही सीखा है कि जितना मैं अंदर इस फील्ड में गई हूँ उतना मैंने मैंने ये देखा कि मैं कितनी छोटी हूँ, ये फील्ड कितना गहरा है और मुझे और कितना सीखने के लिए है।
हम्म।
ये मैंने हमेशा खुद को इंस्पायर करने के लिए मैंने किया है। इसलिए मेरा हमेशा से एक एफर्ट रहता है कि और भी करें। और कोलैबोरेशंस में मैं बहुत करती हूँ, जैसे कि इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस कि एक हमारे देश की समृद्धि और हमारे जो देश की जो संस्कृति है उसको और बढ़ाना, ये मैं समझती हूँ कि हर एक कलाकार की जिम्मेदारी भी होती है कि देश को आप रिप्रेजेंट करते हैं।
हम्म। कलाकार की जिम्मेदारी भी होती है। हाँ। हम्म।
तो आ, मेरी संस्था भी है जो मैंने कॉलेज में स्टार्ट किया था।
अच्छा।
हाँ, इसलिए स्टार्ट किया था ताकि मेरे जो यंग फ्रेंड्स हैं वो पूरा वो एमटीवी कल्चर में जा रहे थे, तो मैंने कहा उनको और लाने के लिए इसमें मैं क्या कर सकती हूँ, तो आ, मैंने ये संस्था शुरू की।
हम्म।
और पहले ही साल में इनफैक्ट मैंने इस तरह से शुरू की कि वो जो नेशनल यूथ फेस्टिवल होता है तो उसमें मैं फर्स्ट आई।
हाँ।
और उसके पहले आने मतलब उसके पहले जब प्रिंसिपल साहब मुझे बोले कि आप आपको जाना पड़ेगा, जब बॉम्बे यूनिवर्सिटी ने मुझे कहा कि आपको जाना पड़ेगा क्योंकि ऑल इंडिया ये कंपटीशन हो रहा है और आप जाइए और हमारे लिए लेके आइए, आप ही ला सकते हो।
हम्म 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 हाँ।
तो मैंने कहा अगर मैं लाऊं तो आप क्या करोगे?
हम्म।
तो बोले क्या चाहिए? मैंने कहा मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, बट आप मुझे आपका आशीर्वाद दीजिए कि हम म्यूज़िक कॉन्सर्ट्स इस कॉलेज में कर सकें।
हाँ।
तो वहीं से मैंने संस्था शुरू की उस कॉलेज से, जो और मीठीबाई कॉलेज से वहाँ से स्टार्ट की।
हम्म। वाह वाह। हाँ।
और अब आज हम लोग बहुत सारे फेस्टिवल्स करते हैं। पहले साल में जैसे मैंने बताया कि डॉक्टर एल सुब्रमण्यम, राजन साजन मिश्रा जी, हरिप्रसाद चौरसिया जी, सुल्तान खान साहब, सारे दिग्गज कलाकारों को मैंने प्रोग्राम फर्स्ट ही साल में किया।
हम्म।
बिगिनिंग हमारी ऐसी हुई, मतलब इतने धमाकेदार बिगिनिंग हुई।
हाँ।
और आज तक मतलब आप देखिए कि सारे बड़े कलाकार, शंकर महादेवन से लेके पंडित जसराज जी से लेके जाकिर भाई से लेके सभी आए हैं हमारे यहाँ पे परफॉर्म किए हैं। और हम तीन चार फेस्टिवल्स करते हैं साल के। तो ये मेरे एफर्ट्स रहती हैं कि हम संगीत को और बढ़ाएं। एक तो संगीत जो फेस्टिवल्स रहते हैं, दूसरा कि मैंने एक और चीज़ भी स्टार्ट की है कि म्यूज़िक फॉर वेलनेस वर्कशॉप्स। उसमें यह होता है कि जैसे कि अब देखते हैं आज सोसाइटी में कितना स्ट्रेस है, कितना तनाव, और कभी छोटी छोटी चीज़ों पे कुछ अनबन हो जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
तो सबसे बड़ा स्ट्रेस बस्टर जो है वो म्यूज़िक है। तो इसको लेके ताकि हमारे सोसाइटी में वेलनेस मतलब एक अच्छी हेल्थ हो सके, तो म्यूज़िक फॉर वेलनेस वर्कशॉप्स ये मैंने बनाया है। ये नया कॉन्सेप्ट ये 2015 में मैंने इसको क्रिएट किया।
बहुत ही, बहुत ही, बहुत ही बढ़िया है।
और और हमने करीब चार हज़ार बच्चे जो नेशनल बाल भवन में जो दिल्ली में है, आ, वो अंडर प्रिविलेज बच्चे हैं, उनके लिए मैंने एक महीने का क्लासिकल म्यूज़िक फेस्टिवल ऑर्गेनाइज़ किया।
हाँ, हाँ, हाँ।
ऊर्जा उसका नाम था वो फेस्टिवल का। और उसके बाद में पाँच दिन का ओनली डांस फेस्टिवल लासिया वो ऑर्गेनाइज किया बच्चों के लिए सिर्फ।
चलिए, मतलब इतने सारे प्रयास आप कर रही हैं संगीत को बढ़ावा देने के लिए और जन जन तक संगीत पहुंचाने के लिए।
हाँ जी जी।
तो चलते चलते आपका संदेश क्या होगा हमारे इस कार्यक्रम के ज़रिए जो हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं उन श्रोताओं के लिए?
आ, बस कि आप क्लासिकल म्यूज़िक को आजकल मैं देखती हूँ बहुत सारे यंग लोगों को हमारी संस्कृति का कोई आइडिया नहीं रहता। हम दिवाली मनाते हैं लेकिन ये नहीं पता कि क्यों मना रहे हैं, उसके पीछे फीलिंग क्या है।
हम्म।
आ, कई बार लोग वो भूल जाते हैं।
हाँ।
तो आ, मैं इतना ही कहूँगी कि देखिए, मैंने देश भर के, दुनिया भर के, चाहे वो जैज़ म्यूजिशियन है, अफ्रीकन म्यूजिशियन, लैटिन, सारे म्यूजिशियंस के साथ में मैं बजाई हूँ, सारों के साथ में मैंने ट्रैवल परफॉर्म अब्रॉड किया है और मैंने उनके संगीत को समझा है, उनके जितनी कोशिश की है। आ, और ये मैं कहूँगी कि हमारा संगीत इतना समृद्ध है, हमारी संस्कृति इतनी डीप है कि हमको we must give importance to our own culture. और हमारा कल्चर ये नहीं कहता कि हम आ, मतलब हाँ, हम हमारे संगीत को सुने। मैं तो यही कहूँगी कि यंग लोगों को हमारा संगीत, हमारा क्लासिकल म्यूज़िक, हमारा फोक म्यूज़िक वो सुने। आपको पसंद नहीं आए कोई बात नहीं, आप देखिए कि जो जो अच्छे अच्छे गाने फिल्म के भी बने हैं, चाहे वो पुराने लता जी के जो गाने थे, सारे क्लासिकल म्यूज़िक बेस्ड हैं।
जी। हम्म, हम्म।
आज चाहे कोई भी गाने आए जाए, लता जी के गाने, मोहम्मद मोहम्मद रफ़ी के गाने, वो सब गाने एकदम you know life timeless है, you know, and they will remain as classics.
बिल्कुल।
So यही हमारी जो संस्कृति है, इसको हम यंग लोग उसको और समझें, सुने और ओपन रहें, क्योंकि हमारा हमारा संगीत सबसे समृद्ध संगीत है। ये मैं मैं लोगों, दूसरे संगीत को सुनकर और उनके साथ काम करके मैं कह रही हूँ कि आज हम आ, हर किसी के साथ में हम बजा सकते हैं और ये श्रेय जाता है क्लासिकल म्यूज़िक को, क्योंकि वो इतना गहरा और इनक्रेडिबल है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। तो चलिए, आपका संदेश वाकई महत्वपूर्ण है अनुराधा जी, और अब हम पहुंच चुके हैं कार्यक्रम के अंतिम मोड़ पर, और हम चाहते हैं कि आप चलते-चलते आपका कुछ पसंदीदा वो टुकड़ा हमारे श्रोताओं को सुना दें जो अक्सर आप बजाती हैं और आपको बहुत ही आनंद आता है।
बहुत सारे बंदिशें हैं।
हम्म।
आ, मैं आज एक्चुअली एक एक प्रो एक बजाने वाली हूँ जो आ, क्योंकि ये ये वर्षा ऋतु का समय है और फेस्टिवल का नाम भी उसी से संबंधित है, बादल राग।
हाँ। हाँ। जी, जी।
तो आ, आ, मुंबई रेन, क्योंकि मैं मुंबई से हूँ, मुंबईकर हूँ, तो आ, मुंबई रेन जो जिस तरह से वर्षा ऋतु आती है, छोटी छोटी जैसे बादल, पहले पहले बादलों का you know और फिर छोटी छोटी बूंदें, फिर बादलों का गरजना और फिर ज़ोर से पानी का रेला आना, और फिर जिस तरह से बच्चे बाहर आते हैं, खुशी से नाचते हैं, चिल्लाते हैं, और सारी दुन सारी धरती you know एक उसकी जो सौंधी सौंधी खुशबू आती है, और उसके ऊपर मैं आज वो प्रस्तुत करूँगी तबले पे।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। बूंदें। हम्म। वाह वाह वाह। खुश हो जाना। हम्म। हरी भरी हो जाती है। हाँ। छोटी सी झलक, हाँ।
तो उसको तबले पे सुनाना चाहिए कि ऐसे सुनाऊँ मैं?
ऐसी सुना दें।
ऐसे सुनाना थोड़ा मुश्किल है।
अच्छा, तबले पे सुना दीजिए,
हाँ ठीक है, थोड़ा रोक दीजिए।
है ना? हाँ
Is he coming? तो मैं आपके समक्ष मुंबई रेन, मेरी जो कॉम्पोजिशन है वर्षा ऋतु पे आधारित, सुनिएगा।
जी।
बहुत खूब, बहुत खूब। <laughs> तो वाकई मज़ा आ गया अनुराधा जी इस मुंबई रेन को सुनकर भी, और जब से हम आपसे बातचीत कर रहे थे तो हम उम्मीद है कि वो श्रोताओं को भी बहुत पसंद आएगी।
वर्षा में ऋतु में आप भीगे कि नहीं?
बिल्कुल भीग गया <laughs> और हमारे श्रोता ज़रूर भीगेंगे जब आप भारत भवन में भी अपनी प्रस्तुति देंगी। तो आ, इससे पहले कि हम बातचीत को ख़त्म करें, आप सुनने वालों के लिए एक लाइन में बोल दीजिए कि हमारा आकाशवाणी से नाता आपका कैसा है?
जी, आकाशवाणी के साथ में बचपन से मेरा बहुत सुंदर नाता रहा है। साढ़े दस साल की उम्र से परफॉर्म कर रही हूँ और आज मैं बहुत अपने आप को एक गर्व से कह सकती हूँ because I am graded as a top grade artist of the All India Radio and Doordarshan.
ji. हाँ।
तो ये मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है और हमेशा अभी इनफैक्ट मैं आकाशवाणी संगीत सम्मेलन में भी बजाने वाली हूँ बनारस में अक्टूबर सात तारीख को।
जी। हाँ। वाह वाह।
तो मेरा बहुत हमेशा से प्यार भरा रिश्ता रहा है और ये एक बहुत सुंदर एक प्लेटफॉर्म है, प्रॉबेबली द ओनली प्लेटफॉर्म जो क्लासिकल म्यूज़िक के लिए है। तो आप सबको मेरा बहुत बहुत, मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं एंड थैंक यू कि आप सबके प्रयासों से आज क्लासिकल म्यूज़िक बरकरार है।
और हम एक बार फिर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं कि आपने इतना महत्वपूर्ण और अमूल्य समय आकाशवाणी के लिए दिया। हमसे बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद आपका, नमस्कार।